आप देख रहे हैं देश का सर्गुष्रेश चैनल ABP News ठीक 30 मिनिट बाद ABP News पर आपको सबसे तेज और सबसे सखीक नतीजे देखने को मिलेंगे तो देखते रहे हैं आज की महा कवरेज तो महस 30 मिनिट का इंतिजार बाकी रह गया है और सुभाड बजे वो पहला रुजान जिसका आप इंतिजार कर रहे हैं नतीजों का दिन है आज नजर नंबर पर रखनी है और इसलिए आपकी सहूलियत के लिए ये ABP News की स्क्रीन जिसके बारे में हम लगातार आपको जानकार हम रखेंगे खास मैमानों का पैनल लगातार हमारे साथ बनवा और मुझे लगता है कि जल्दी से क्यूंकि अब सिर्फ 30 मिनिट का इंतिजार बाकी रह गया है बदरी जी से शुरूबात कर लेते हैं उत्तर प्रदेश से शुरूबात करते हैं साइकल चलने वाली है कमल खि अब सबस्क्राइब समझते हैं हाथी को हाथी की स्थिती इस बार बठ्खरे की तरह है हाथी के वोटर जिधर जाएंगे यानि हाथी का अपना एक पेसबोट बचा रहेगा आपके सामने इस पर सुझा जाएंगे लोग कॉंग्रेस को स्परस्ट बहुमत देने जा रहे हैं बहुत अच्छा बहुमत देने जा रहा है यहां से यहां तक मिल सकती है उसका मतब एए जो एक्जिट बोल हो खुजी शै और नहीं है सत्तर की विधान्सवा में आप नव सीटुं का आंतर बता रहे होंगे यहां से यहां तक कुछ भी मिल सकता है तो इसलिए उस एक्जित पूल की विश्वेशनिता अपने हाफी में बाकिया और सब ने जो है कांटी की टकर बताए कुछ उन्हें कॉंग्रेस को चाली से उपर सीथे दी है और मेरा अपना मानना है कि कॉंग्रेस तो बड़ा दावा हरीश रावत का आप सुन रहे हैं उत्राखण में कॉंग्रेस को बहुमत मिलेगा ये कह रहे हैं हरीश रावत और हरी शावाद तो जो कह रहे हैं उनकी बात मानती लेते हो ये थोड़ी कहें कि भाजपा को मिलेगा लेकिन फिरोजबक्स साब क्या बोल रहे हैं मैं सब के पास आओगा नंबर सोचके रखेगा एक ही शब्द बोल सकते अógर वहां नमबर आपका नंबर यूपी के लिएो क्या फिरोजबक्स होएजबक्स कोई बी जा सब्सक्राइब you प्ता कौन दीजिए जल्दी से रसल मैंने कहाना कि यस्तिनापोर से बन्दा बंदा हुआ। इंड़ें गावना चार मैं से तीन साफसा भाजपा कहा राजकिश्वी बीच में में मेरा बहुत असन है मैं तो एक जिट पोल के साथ नहीं हूं और उसके मौका उकारवा बता देता हूं आपको एक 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 जिट पोल समाजवादी पार्टी को दो सीटें दे रहा है दूसरा एक पॉल प्रतिश्टेत एक दोनों हैं वो उसको तीस शीटें दे रहे हैं उसको पं में मुन की बात बता दीजे एक पार्टी उसकी सीटे 50-50 जो राज किश्वर जी के पाले में एक और आदमी आतर उसें साब मैं भाजपा पर ही बात करूंगा पर 300 या देर सो भाजपा या तो 300 पार या फिर 500 के नीचे और वही फिर समाजवादी पार्टी पर भी ऐसे कुछ मैं मेरा फोकस अभी मैं उसी उसी के नेरेटिव पर समाजवादी आपको क्या लग रहा है 300 पार या देर सो के नीचे दोनों पॉसिबिलिटी 50-50 का मामला है आपका भी सर यहां भी 50-50 हो रहा है पंकर जी बीजेपी को बढ़ात है नंबर बताईए सर नंबर नहीं यह आपके पंकजी परश्चिं मंगाल में आप नंबर देंगे जहां से आप नहीं है और तर प्रदेश जिसका चपा चपा न रभाजपा है या नहीं है पंकच का जरूर है मरा कमर और पंकच प्रयाँ एक दूसरा के लेक है मैं जलना चाहेँ तो पर प्पदेश में नंब पूरा उत्राखन के अंदर चुनावी अभ्यान है हरी श्रावत के नित्रुत्व में ही आगे बढ़ाया है हाला कि ये भी का गया कि इसाफ देरी कर दी हरी श्रावत को पंजाब की राजनीती में कॉंग्रस ने फसा कर रहा अगर पहले आते तो शायद बेहतर तरीके से उत्र तरसल ये सुबह का वक्त और पल ऐसा ही होता है सबको अपने अराध याद आते हैं रिजल्ट आने के पहले और उसके बाद फिर दुबारा अराधी के पास जाते हैं कुछ लोग शुक्रिया करने तो कुछ लोग शिकायत करने कि और कितना इंतजार कराओगे प्रभू प्र एक्चली क्या है कि वोट शेयर एक्जिट पोल्स के लिए बताना मुश्किल होता है सीटे गिनना असंभव है ओल्मोस्ट क्योंकि कितनी असेंबली में क्या होगा लेकिन जो मायवती जी की पार्टी के वोट है वो जादा तर जो कटेंगे खूब सारे और वो जादा तर अ अंतर्यामी, पुर्वावू मोर मनोरत स्वामी, और यही मनोरत है कि उत्रपदेश में भाद्या पार्टी की सरकार बनेे। की पाससाग है में तो मानूरत तो अब येश्टर्दू सोचले आपके पास सुमीट जी ये ईक शचलेंतर करके ॉप लोग उसको लेते बाद में कहते इतना नमबर नहीं आया जी एक और राज है गोवा का जो छोटा राज बलई है इस खबर बड़ी दे रहा है गोवा में नतीजों से पहले बड़ी हल चल हुई है कॉंग्रेस पार्टी ने राजपाल से मिलने का वक्त मांग लिया है जो सूत्र हमारे बता आती है या सरकार बनाने जा रही है या किसी और चीज को लेकर उसको आशंका है यह अभी त्याज जानना बाकी होगा यह महत्पून डेवलप्मेंट है नतीजे आई नहीं है लेकिन राजपाल से वक्त मांगा है कॉंग्रेस पार्टी ने क्या है कॉंग्रेस के मन में जाने सवाजबादी पार्टी के दफ्तर में जबर्दस तरीके की हल चले दिखाते हैं आपको एब इविपी न्यूस मवादाता की रेपोर्ट मुठ प्रधिश की राजधानी लख्नव में आज चुनाओ परिडाम उत्सा बना हुआ समाजवादी पार्टी के कारीकरता कार्याले के बाहर हैं हात में गुबारे हैं नारेबाजी है उत्सा हैं कि जो परिडाम होंगे उनके पक्ष मेंँ होंगे एक्जिट पोल के बाद से उत्सा जो है समाजवाधी पार्टी का कम होता दिकाई दिया अब जब ची आज परणाम का दिन है कारदाल है कारदाले के बार समर्थक कोचे है हाथ में गुबाड़े है भाईया खिलेश भाईया जिंदाबाद का नारा तो है परणाम भी रहेगा काम बोलता है काम बोलता है चीद की तरह बढ़ने के बात करने गुरू यह बताईए कि आज उत्तर परदेश के अंदर एक नई सुनामी आएगी और यह जो एक जेट पोल मैनेज किये गए है इन लोगों को मुख इखाने पड़ेगी और भारत के अंदर इतिहाद में कभी दुबारा गेट पोल को दिखाने काम नहीं करें रहे हमको बताईए ड्यूटी दो लगा है सब लोग यहां पर सबावाले काउंटिंग सेंटर पर पहुचे आप लोग यहां पर रहाम जनता है जो जो नेता है आपर वो भी पहुच रहे हैं जो उत्तर प्रदेश के प्रभ सुनिश्चित हो गया है समाजबादी पार्टी सरकार बनाने जा रही है मानी अखिलेश यादोजी उस्तर प्रदेश के समझ में आ गई है भार्टी जनता यह दे कि राजेश्वर सिंग बीजेपी के प्रत्याशी उमीद्वार फूज आचना करते हुए सुबह सुबह का व समारी थे और आभा सिंग भी शायद दिखाई दे रही है तस्वीरों में उनकी बहन है आभा सिंग राजेश्वर जी के आभा सिंग चानी मनी विमन एक्टिविस्ट हैं स्वाजी कारे करता हैं तीवी डिवेट्स में आप इनको अक्सर देखते रहे हैं उनके छोटे बाही है अब तक तो आपने सोच लिया होगा नहीं नमबर मैंने नहीं सोचा है लेकिन क्योंकि मैं एक्जिट पोल पर भी नहीं जाना चाहती पूरे तौर पे क्योंकि एक्जिट पोल में बहुत अफर्ख है अगर देखे तो सौ मैं पहले से कह रही हूं कि सौ सीटों का फरक है क बढ़ा तर लोगों ने अपने हाँ पर कहा इस बंच पर बेटि चुपा इसी को कहते हैं कि मन में कुछ है लेकिन बताएंगे नहीं कि विजे जी रह गया है नमबर देने के लिए नहीं पर पहले पर उत्रप्रदेश की 24 करोर जंता ने आशिरवाद दिया है भारती जंता बात्री प्रजंद बहुमत की सरकार लेकर वापसा रही है अधानी मोधी जी के कार अधानी योगी जी के कार देश में जिस तरह से करोना काल में आधानी मोधी जी ने तेजी के साथ में काम किया वहीं उत्तरप्रदेश में डबल इंजिन की सरकार ने पंदरा करो लोगों क को मुफ्त राशन देने का काम किया वैक्सिनेट कराया है तो यह अपने आप में अभुदपूर का रहे हैं खास करके उत्रपर्दिश अब आपके मन में में अपने मन की बता है अब आपकी बारी है आप पत्ते खोली अपने पर चुके हैं आपके मुण अगर कुछ अलग है तो पता दीजिए अब आपकी बारी है आप पत्ते खोली अपने तो मैं तो इस तेनल के साथ ही हूँ ना हम सब यहां पर एक साथ एक सब बोल रहे हैं कुछी ने नहीं कहा कि सपा की सरकार बन रही है दो लोगों ने कहा 50-50 अभे जी ने और आज की शोर जी ने मनिशा जी की बात में दम है कि चुपा मत दाताओं की बातें इज़िट पॉल में नहीं आती है तो उनको हम बिल्कुल एक हम कंडिशन लगा के चलें कि चुपा मत दाताओं अगर कोछ अलग किया हो तो सब के साथ है यह तो सब के साथ है हमने यूपी पूरा कर लिया यूपी में मोरोलेस सब लोग के कह रहे हैं सौ में से 802 दी लोग मान ले और दो लोग तो न्यूटरल में खेले से खेल रे हैं हрип epos 8020 चुनाव अब पंजाब पर करतें ले इसके परेवादा बांजाब बेक्या हो रहा है फिरो और दीशोश दिस शुरू करते हैं सर पंजाब के ल hypocrite यह कौण देखे नमबर तो कहना मुश्किल है लेकिन मैं समझता हूं कि चन्नी का चांस है सबसे बड़ा दल हो सकता है लेकिन जिस तरीके के हाला थें उसमें सवाजवादी पार्टी यूबी में भी समाजवादी पार्टी की बदलाओ का चहरा है पॉल तो जब आपने देई दिया है तो उसी पॉमेंटम में यूपी का चुनाओ इस पश्ट मैं जो समझ में नहीं आया यूपी में सपा है की नहीं है सरकार बना रहे हैं की नहीं बना रही है सपा सबसे बड़ा दल होगा इसाफ साफ चलिए ठीक आकाश पाने वोटों की गिनिती शुरू होने में सेथ 15 मिनिट बाकी तो गिनिती शुरू होने में महस 15 मिनिट का इंतजार और देख सकते हैं आप 14 मिनिट 49 सेकेंड, 48 सेकेंड, लगातार इंतजार कम होता हुआ जैसे याट बचेंगे, फॉरन वोटों की गिंती शुरू हो जाएगे, और सबसे पहले पोस्टिल बैलेट खुलेगा, लेकिन यहाँ पर हम पंजाब को लेकर चर्चा कर रहे हैं, कि कॉंग्रस कोई चमतकार दिखा सकती है, चन्नी कुछ कर सकते हैं चमतकार कॉंग्रस के लि और काफी स्टेट्मेंट्स प्रियंका गांधी के भी जोते हैं, वोट्स को फ्रिकर रहे हैं, मनिशा जी रोक रहा हूं, गोवा के मुक्यमंत्री प्रमोट सावंधी पूजा अर्चना करते हुए, जैसे कि हम बात कर रहे हैं, सुबह सुबह सब लोग अपने अपने प्रभ हो का न, कि वो क्या करते हैं, विशाल जी, पंजाब में सुमी जी हमको लगा थे खोड़िये, संकू, तुशंकू होना चाहिए, पंजाब का सरदार कौन, ठीकि जब से मने जर्नलिजम शुरू किया, मुझे यही बताया गया टेलिविशन में, कभी भी अपने चैनल के आंक है अभी, अभी आप कुछ और भी बोल सकते हैं, तो फिर मुझे बहुत कुछ कहना है, पर फिलाल जो मुझे सिखाया गया, मैं उसी के साथ रहूँ, नमबर नहीं बताएंगे, पत्ते नहीं खोलेंगे दिवांग जी, हर नियम का अपवाद होता है, जरूरी नहीं कि उस सि के डेवियेट, मौका है आपके पार, कभी तो आएगी, देखिए उम्मीद के दुनिया का है, दिवांग नहीं बताएंगे, मैं जानता हूँ, विजय जी आपकी बारी है, पंजाब, दिवांग कह रहे हैं कि चैनल के खिलाव नहीं जाना चाहिए, ये चैनल के खिलाव का नहीं है मामला, ये एक एजनसी है जिसको हमने दिया है, ठेका दिया है, वो सर्वे कर रहा है, इसलिए गलत वड़े है तो हम लोग पर दोश्मत डाले, और यहां तक पंजाब की बात है, मुझे तो लगता है आम आदमी पार्टी, बन जाएगी, आम आदमी पार्टी की में आपकी आड्स देखने के लिए तयार हो जाईए अगले पांथ साल, अगले पांथ साल, अब बस कुछी मिनिट बाकी रह गए है, मुझे कहा गया आपनी सीट पर बैठ जाईए, हवाई जाज बडाना है अब आपको, और ये मेरे साथ मेरे सायोगी जुड़ गए है, श लोगों के महाल बनाने की कोशिश कर रहा है, मैं ये वुमीद करता हूँ रुमाना, क्या रही आगे शोबनाव प्रतिमाब इसको आगे बढ़ाएंगे चार सुतीन की चार सुतीन, विधान सबा सीटों का पूरा हिसाब किताब यहां उपर की तरफ मिलेगा, बाकी चार राजे पंजाब, उत्तराखंड और साथी गोवा, मनिपूर, उनकी पूरी की पूरी नतीजों की लिस्ट जानने के लिए आपको नीचे की जो पट्टी है पूरा हिसाब आपके सामने आएगा, नजर बना कर रखें स्क्रीन पर, एलेक्शन सेंटर से सीधे अब आपको लेकर चलूँगी मैं, नीउस सेंटर शोगना के पास जाएगा, जैसे जैसे ये पता चलता रहेगा कि कौन सीध पर, कौन जीत रहा है, वो हम फटाफट आपको यहाँ पर दिखाएंगे तो ये 2017 विजान सबा नतीजे उत्तर प्रडेश के हैं, ये देखिए, सहारनफूर की अगर बात करें, ठाकर दुआरा, मेरेक, खुरजा, ये जो खुरजा, खेरागर, बिलसी, ददरॉल और सांडी देख रहें, यहाँ पर बीजेपी की ने जीत जगाई थी, राइबरेली की बात करें, तो राइबरेली का आकड़ा यहाँ पर विदुना, ये देखिए, ये जो तमाम बड़े शहर, जिले, जिनकी एक एक सीट, सब का हिसाब किताब, इस स्प्रीन पर आपको देखने को मिलेगा, आप देख सकते हैं, 2017 के हिसाब से इस समय, रंगों में हमने स्क्र आगे बढ़ेगा, हम आपको यहाँ पर दिखाएंगे, सरोजनी नगर से जो उमीदवार है, राजेश्वर सिंग्ग, वो क्या कुछ कह रहे हैं, सुन लेते हैं उनको इनको बिल्कुल ठुकरा चुकी है, और उनकी पहले ही मुस्कराहट गायब हो चुकी है, गवराट दिख रही है, समाजवादी पार्टी इस सब पार्टियां कहीं चुनाव में नहीं है, दीदी आसिरवाद मिलेगा छोटे भाई, विजय भाव जीतेगा, नाम करेगा, और जो कहा, देश के लिए काम करेगा, जो भारती जन्ता पार्टी जो जैसा राजेश्वार ने कहा कि राश्ट के लिए कर रहा है, तो मैं एक ही चीज कहूंगी, कि राश्ट के लिए, देश के लिए, राजेश्वार विजय भव तो लगनों की सरोजनी नगर सीट से राजिश्वर सिंग को आपने सोना पूर वीडी के अधिकारी है इनके सामने समाजवादी पार्टी के डॉक्टर अभिशेख मिश्रा है जो की समाजवादी पार्टी सरकार में पूर्व मंत्री थे मुकाबला बहुत कड़ा है और देखि गोरकपूर से उनके सामने उपेंद्र शुकला की पत्नी सुभामती शुकला सामने है और देखिए SPS बगेल भी आच चुके है यादव बनाम गेर यादव की लड़ाई है करहल सीट पर अखिलेश यादव से देखिए सिरातु सीट से केशर प्रसाद मौर्या अनुप्रिय पटेल की बेहन पल्लवी पटेल क्या कड़ी टक्कर दे पाएंगी उप मुख्य मंत्री को असब से तेज नतीजे इसी स्क्रीन पर हम आपको दिखाएंगे सुमित हमारे साथ है रुमाना हमारे साथ है और हम में सीधे रुक करूंगी मेरी सायोगी प्रतिमा का प्रतिमा टूए यू पर सबसे शांदार जानदार कवरेश लगातार जा रही है और जो भी लगातार पर कवरेश देख रहे है वो जान रहा है समझ रहा है कि डेटा सेंटर में इस वक्त में कहा मौजूद है यह है उत्तर प्रदेश की विधान सभा जिसमें है 403 सीटे और हम बता रहे हैं ग्राफिक्स के जरिये कि 2013 की स्थिती क्या थी तो यहाँ पर आप देख रहे हैं मेरी दाहिनी ओर बेज़ेपी प्लस को 325 सीटे 2017 के चुनाव में मिली थी इसलिए आपको पूरा सेक्शन भगवा रंग में रंगा हुआ दिखाई दे रहा है अब इस ओर आजाएए इस ओर जो स्थिती है वो बताती कि पिछली बार सपा को बिल्कूल भी किसी ने चुना नहीं पसंद नहीं किया इसलिए 47 सीटों पर ही सिमट कर रहे गई थी सपा इस बार क्या तस्वीर बदलेगी स्थिती बदलेगी यह हम ग्राफिक्स के जरी आपको बताएंगे जैसे जैसे ग्राफिक्स आएंगे बिजली मंत्र है यूपी के श्रीकान शर्मा सुनते क्या क्या रहे कॉनफिनस लेबल है पूरे कारकारताओं का हम सबका हमारी लीडरिशिप का सबका बढ़ा रहत है वी हमने काम किया जमीन पर हमारा काम बोल रहा है और जो काम किया है वोही बूट में conta हुआ है तो ये स्पस्ट है एकदम किलियर दिवार पर आपको लिखा हुआ दिख रहा है कि भारतियंता पाठी की प्रचंड भौमस से दूसरी बार यानि कि पुन्हे हमारी सरकार उत्तपरदेश में बन रही है हमारे काम के दम पर जन्ता ने आशिरवाद दिया है ऐसा मेरा पूर्ण भरूसा है श्रीकां जी अभी देख रहा था मैं भगवान को नमन भी किया आपने और आप तो रहते भी और विधायक भी उसी शहर से हैं जिसको पूरी दुनिया में कृष्ण नगरी के तौर पर जाना जाता है तो क्या आपने भगवान से आज खास तौर पर मांगा देंकि हमारा गुविंद हमारा है कृष्ण हमारा इ beds के दर्सन और फिर गिर जी के साथ होली भी हम लोग खेलते हैं तो भगवान से एही कामना करते हैं कि हमारे हमको इस वर इतनी ताकत दे इतनी हमको सामर्थ दे कि हम जो ब्रज का हमारे प्रदेश का जो परातन सरूप है हमारे लीडर्शिप को इतना अशिरबाद मिले कि जो परातन सरूप है हमारे भारती का हो है सब बापिस मिले तो यूपी की बिजली मंत्री है श्रीकान शर्मा सुना एक बार फिर से वो अपनी जीत का दावा कर रहे एक बार फिर से आपको लिए चलते है इलेक्शन सेंटर जहां मौजूद है सुमिध जी और रोमाना शुकरिया पते माहा शुकरिया शोबनो आपके साथ आते रहेंगे अप्डेट्स लेते रहेंगे लेकिन हो कुछ नए महमान जुल गये हैं आट बजने में पांछ मिनित का वक्त बाक्त है किसी भी वक्त तपहला रुजान हमारे पास आएगा नए मेमान यहापर हैं CP राय साहाम मेरे साथ जुल गए हैं आलोग शरिमा जी कॉंग्रेस पारटी के परवक्ता हमारे साथ आ गए हैं भ internitzer पारटी के तदाशी सूत साहब मेरे साथ आ गए हैं और बाकी पेनलिस्स बने हुए हैं सबसे सटीक और सबसे सही विशलेशन के लिए अकाश वानी पारों की किस्मत का फैसला जनता ने तै किया है वो फिटारा खुलना शुरू हो जाएगा और उसके बाद गुरुजहान पहले आप देखेंगे एबिपी न्यूस पर तो पांच मिनिट से भी अपकम का इंतजार रह गया है सुमिद और एक चीज़ और हैश्टेग रिजल्ट जो हमने बातचीत किया है यहां पर मौझूद 15 लोगों में से ज्यादा तर लोगों ने कहा यूपी में भाजपा की सरकार बन रही है एक अतर साब है अतर हुसें ताब जिन्होंने कहा कि सपा सबसे बड़ी पार्टी बनेगी राज किशोर जी और साथ में अभे दुबे थ देख रहे हैं यहां पर आच सुबह सुबह हमने आपको दिखाया था भगवन्त मान साथ आमादमी पार्टी का उमीद्वार जो हैं वो गूर्दवारे पहुंचे है और यह देख रहा है आप आम आदमी पार्टी के लिए किस तरीकी का जोश इस बार देखने के था तेन मिनिट बार किए तीन में महमानें उन्से किक बार पूठ लेना चाहिए आजी शूद यूपी में क्या है एक इस पी गड़ बंदन आप क्या रहे हैं कितनी सीटे देंगे 200 प्लस हो जाना चाहिए सरकार बना रहे हैं समाजबादी पार्टी लीजे एक और नाम जोड़ लीजे सोबेजे बनारस की तस्वीर हैं हमाई सामने सीपी राय साब कहा रहे थे कि वहाँ पर सपा की सरकार जीच सकती है बनारस लगातार पिछले दो दूनों से सुर्ख्यों में हैं जब से वहाँ पर क्या पोलिंग खतम हुई कभी EVM की कॉंट्रोवर्सी को लेकर तो कभी निर्वाचन अध बहुं हैं पर साइक्ल कबल खिलने वाला है पंजाप में क्या जैदू का जान्त कार का मों चड़ने वाला है जीसक शर्ट और लगा लेते हैं जमफmost सबसे पहला रुजान कहाँ से आए गा उत्तर प्रदेश से आएगा यहांगा थो निहीं ज़ड़ा निर्वाचन गर्माचारियों के उपर है नहीं निशीत रूप से और जो है गिंती शुरू होने में थोड़ा समय कम लगे गए अपतों मत करना दिखा लिया जहां पोस्टल बैलेट सबसे कम होंगे वहां से आएगा और वहां पूजे नहीं पता है आपको पता है आपको आइडिया यूपी से भी आ सकता है करीब 4 लाग तो नहीं जा रहें आप गोवा चोटा स्टेट है आप गोवा के लुट की गिंति नहीं करनी ही तैसे लहीं को अरक लुट आरा boysて नहीं करेंग कि दा आइगा लेंगा कि यह मैंनी मांती कि वहां की लोग रिलाक्स लोग नो टाहिं की सिका माइकल लो उन सिद्धों में 50 का जाएगी और पहला रुजान उसके बाद किसी भी पल हमारे पास आ सकता है जैसे रुमाना बोलते आ रही है कि पहला रुजान कहां से आएगा मैं तो उत्तर प्रदिश के रही हूँ आप जल्दी से बता दीजे कहां से आने वाला है मनिपूर मनिपूर से आप कह रहे हैं पहल आठ बट चुके हैं पांचो राजों में वोटो की गिंती शुरू सबसे पहले आपको लेकर चलते आंकित गुपता के पास आंकित टी शुरू जी विल्कुल रोहा गिंती शुरू ほो कही है और जय उस्वाद ते धार बेंटते हैं तो इसमें हैं मैं इसमें उमीड की जा रही है कि शुरुआत का करीबन आदा गंटा पोस्टल बैलेट की गिंती जारी रहेगी और उसके बाद एवियम खुलना शुरू हो जाएंगी एबीपी नियूज आप को रखे आगे